नमस्का दोस्तों स्वागत करता हूँ आपके अपने ही परिवार परिक्षा अड़ा में दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं साइंस बाइलोजी की दोस्तों एक बात याद रखिएगा जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो उसको पूरा डिटेल में पढ़ने की कोशिस किया कीजिए ठीक है न फिलाल यहां तो हम उतना डिटेल में नहीं पढ़ पाते हैं लेकिन जब भी आपके आपके आफ्लाइन क्लसेश शुरू ह तो हम उन सभी टॉपिक्स के बारे में पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे दोस्तों आज हम पढ़ेंगे कुछ वन लाइनर क्वेशन और उनका आप आंसर देनी की कोशिस कीजिएगा ठीक है न मैं उमीद करता हूँ कि आप सभी उसका उनक्वेशन का आंसर देंगे और कम पानों खुपड़ी में हड्डियों की संख्या होती है आंसर क्या लगाएंगे आप आठ अब आपको मुझे ये बताना है कि उन हड्डियों का नाम क्या है ठीक है उन हड्डियों का नाम क्या है मैं आपको ये भी बता दू कि चार हड्डियां मेन होती है और दो हड्डिया एक कह सकते हैं आपकी दो हड्डियां चार हड्डियां मेन होती है और दो जो होती है आपकी वो सपोर्टिंग रोल में होती है तो इन श्यों हड्डियों का नाम बताईए आप ठीक है ना टोटल होती है देखिए यह तो अलग-अलग हो गई छे लेकिन टोटल की बात करें तो total होती है 8 clear next question मनुस्य का हिदे धड़कता है 72 बार प्रती मिनेट next देखिए स्वस्थ मनुस्य की स्वसंदर 16-18 बार ठीक है अगर स्वसंदर की बात करेगा तो आप कहेंगे 16-18 बार ओके next question देखिए आ गया है आपका मस्तिस्क का वजन कितना होता है 1350 से 1450 ग्राम तक भी कहीं मिलेगा आपको कहीं कहीं 1400 ग्राम भी मिल जाएगा ठीक है next question देखिए सबसे बड़ी हड़ी कौन सी है तो femur है आप जानते हैं जांक में पाई जाती है ठीक है अब यहीं से मैं आपको एक question देता हूँ इसका भी आंसर आपको मुझे comment box में भीजना पड़ेगा ठीक है ना जो पैर की उंगलियां होती है पैर की उंगलियां होती है उनमें कितनी हड़ीयां पाई जाती है और उन हड़ीयों को आप किस नाम से जानते है यह आप comment box में send करिएगा ठीक सबसे छोटी हड़ी कौन से होती है तो stepage होती है ठीक है अब सुनिए एक question यहां भी बन गया आपका कि कान में पाई जाती है stepage ठीक है कान की में कितनी हड़ीयां पाई जाती है तो यह भी बता देता हूँ में आपको 3 ठीक एक का नाम तो stepage हो गई बाकी दो का नाम आप मुझे बताईए चली next question सबसे मजबूत हड़ी कहां की है तो जबड़े की है सबसे मजबूत हड़ी कहां की है जबड़े की है सबसे कठोर भाग कहां कहा है दात किसे बने होते है यह भी आप बताईए मुझे किमन बॉक्स में next question सरीर का सबसे कठोर तत्यु है ठीके ना सरीर का सबसे कठोर तत्यु क्या है अप सुनलेजे जो दात बने होते है वो अनामिल के ही बने होते है लेकिन अनामिल किसका mixture है ये आपको बताना है समाने मनुस्थ का रक्त चाप होता है 120 हाई होता है और 80 लो 120 अबलिक 80 मिली मीटर ठीक, सरीर में रक्त परीब्रमन में लगा समय 23 सेकंड का समय लगता है पूरे सरीर में रक्त को घूमने में चलिए, नेक्स्ट कोशन दोस्तों मानो सरीर में जल की मात्रा होती है 65 से 80 प्रत्शत मानो सरीर में जल की मात्रा की बात करें तो 65 से 80 प्रत्शत होती है रक्त की मात्रा सरीर के भार का लगभग 7 प्रत्शत होती है जैसे मैं कह दूँ आप से किसी वैस के मनुस्थ के सरीर का भार 70 किलो है तो उसके सरीर में कितना रक्त होगा फटा फट से कल फ्लेर करके बताईए मनुस्थ में रक्त की मात्रा लगभग 5-6 लीटर होती है मनुस्थ में रक्त की मात्रा कितनी होती है लगभग 5-6 लीटर या सरीर के वज़न का 7 प्रतिसत ठीक पियच कितना होता है रक्त का साब दसमिलों चार होता है ठीक रक्त को सुद्ध करता है सुद्धी करण का काम कौन करता है तो क्या कहेंगे किडिनी करती है ठीक है वरिक करता है ठीक है या कहा जाए च्छनन करने का काम कौन करता है तो आप कहेंगे किडिनी करती है ठीक है यहाँ पे question थोड़ा सा होना चाहिए कि जक्त को छनन छानता कौन है तब आपका अंसर kidney हो जाता यहाँ पे यहाँ पे आपका होना चाहिए यक्रित ठीक है यहाँ पे आपका होना चाहिए यक्रित आंसर क्योंकि यक्रित नहीं फेफ़रा होना चाहिए क्यों होना चाहिए दो और ब्रूना वस्था मेरक्त का निर्माड कहा होता है एक कुश्चन ये दो कुश्चन आपको बताना है यहां से आरबीसी का मिर्त्यू पलीहा में होती ही मनें आपको आंसर ही बता दिया चलिए कोई बात नहीं लेकिन आप मुझे यह बताईए कि भूना वस्था में रक्त का निर्माड कहा होता है ठीक है ना लाल रक्त कड़ों का जीवन काल होता है आरबीसी का जीवन काल होता है 120 दिन का 120 दिन का 20 से 120 दिन लिखा हुआ है ये सही है आपका लेकिन ज़्यादा तर 120 ही आप लगाएंगे ठीक है next question स्वेत रक्त की बात करें तो 2-4 दिन आप मत लिखिएगा आप लिखिएगा 6-8 दिन का ठीक है 6-8 दिन भी मिलेगा आपको या आपको 3-8 दिन भी मिल सकता है रक्त करण को कहा जाता है इतनी बाते हो गई स्वेत रक्त को लिउकोसाइट कहते हैं लाल रक्त को कहते हैं अरिथ्रोसाइट कहते हैं ठीक अब मैं आप से question पूछता हूँ कि जो स्वेत रक्त करण है डबलू वी सी है इनका रंग सफेध होता है क्यों ठीक है और लाल राक्तिकडboards का रंग लाल होता है क्यों ठीक यह दो question का अंसर आप मुझे बताएंगे ठीक है ए क्शली next question शरीर का ताप नियंतुर करता है hypothalamus gland कौन ता है hypothalamus gland अब hypothalamus को हम दूसरे किसी अन्य नाम से भी जानते हैं उस नाम को आप बताईए मुझे ठीक है और hypothalamus क्या करता है और जो कारे करता है वो भी आप मुझे बताईए ठीक है फिलाल ताप को नियंतरक करने की बात है तो hypothalamus सही है आप लेकिन और भी कुछ काम होते हैं वो आप म और O में भी देखिए दो ग्रूप होते हैं कौन कौन से O माइनस और O प्लस ठीक अब यह प्लस का मतलब क्या होता है एक होता है रीसस फैक्टर ठीक प्लस का मतलब होता है जिस ब्लेट ग्रूप में रीसस फैक्टर मोजूद है उस पे हम प्लस सिंबल लगा देते हैं जिस पर नहीं है उसमें हम माइनस सिंबल लगा देते हैं कोई दिक्कत ठीक है ना तो ओ में भी दो ब्लेट गूफ हो गए ओ प्लस और ओ माइनस ठीक है अगर यहां पर आपसे पूछता कि ओ प्लस भी आप्शन में देते और ओ माइनस भी आपसन में देते तब क्वेश्चन आपसे पूछे कि अब बताओ भाई कि कौन सा सर्व दाता है ठीक है ना तो यह क्वेश्चन आपका इंपॉर्टन है इसका आंसर आप मुझे बताए फटा फट से चलिए नेक्स क्वेश्चन सर्व गराही रखत समू होता है बिलकुल ठीक है लेकिन अब बेवी में भी दो होते हैं बी प्लस और बी माइनस अब इन दोनों में से कौन सा होताए सर्व गराही यह आप मुझे बताइए ठीक है ब्लैंक किसे कहा जाता है प्लीहा को इंग्लिष में लिखा हुआ है इस्प्लीन भोजन का पाचन कहां से ह होता है प्रारम हो जाता है मुख से ही नेक्स्ट कोस्टिन पचे हुए भोजन का और सोसन कहा होता है छोटी आत में होता है बिल्कुल सही है पित्त स्रावित होता है यक्रित से बाइल जूज जिसे आप कहते हैं बाइल जूज ठेक ये तो हो गया कहां से स्रावित होता है कहां संग्रहित होता है ये भी बताईए फटा-फट से और आपके पित्त में SEL की कितनी मात्रा है ये भी बताईए मुझे आप ठीक है नेक्स क्योशन सरीर की सबसे बड़ी ग्रंथी लिवर अगर मैं बात करूँ सरीर का सबसे बड़ा अंग तो आप कहेंगे तवचा ठीक अगर मैं आप से बात करूँ सरीर की सबसे बड़ी अंतासरावी ग्रंथी तो आप कहेंगे थाईराइड ठिक अब जब thyroid की बात आ गई है तो thyroid की thyroid से कौन सा हार्मोन निकलता है ये गरंथी कहां पाई जाती है और इस गरंथी से निकलने वाले हार्मोन की कमी से कौन कौन सा रोग हो सकता है इन सभी question को फटा फट से comment box में आप मुझे बताएए next question सरीर का सबसे बड़ा अंग तो अच्छा देखिए लिखाई हुआ है आपके सामने सरीर की सबसे छोटी ग्रंथी pituitary जिसे आप master gland के नाम से जानते हैं या puse gland भी कहते हैं next रक्त चाप मापने का यंत्र होता है इस figmo manometer ठीक है दोस्तों इसको आप याद कर लिजे important question है रक्त चाप मापने का यंत्र होता है इस figmo manometer ठीक है ना मनुस्ष की पसलियों की संख्या कितनी होती है 12 जोड़ी यानि की कुल मिला के 24 पसलिया ठीक 12 जोड़ी या कुल मिला के कितनी 24 पसलिया सरीर में कुल हड्डियों की संख्या 206 300 प्लस पूछे तो बच्चों में छोटे बच्चों में 300 प्लस हड्डियां होती है ठीक है ना clear next मांस्पेसियों की कुल संख्या 649 मांस्पेसियों की बात करे तो 649 अब यहीं पर आप से कुछ्चों में पूछता हूँ की सरीर की सबसे बड़ी मांस्पेसियों का नाम और कहां पाई जाती है ठीक है दोस्तों फटा फट से कमेंट बॉक्स में आपको पढ़ा है सरीर की सबसे बड़ी मांस्पेसियों का नाम और कहां पाई जाती है ये दोनों कुष्टन का अंसर आप मुझे फटा फट से कमेंट बॉक्स में भेज दीजे एक कुष्टन और सुन लिजे तंत्रिका कोशिका सरीर की सबसे बड़ी तंत्रिका कोशिका कौन सी है इसका भी अंसर आप मुझे भेज़िए नेस्ट कुष्टन सुनिए लार में पाया जाने वाला एंजाइम टाइलिन होता है जानते ही है लिंग निर्धारन होता है कैसे पुरसों के क्रोमोसोम से ठीक है न चलिए अगला कुष्टन मनुस्य का हिदय होता है चार कोश्टी एक कोश्टी होता है चार कच्छो होते है चार कोश्टी होता है ठीक है यहां पर आरेच का पूरा नाम क्या है तो आप कहेंगे बंदर पे इस बंदर का किया नाम था टा रीसर्ष और यहां पर आरेच का पूरा नाम क्या है तो आप कहेंगे Research of Human, ओके, सरीर में अमीनो अमले की संख्या होती है, 20 सरीर में हमाने कितने प्रकार के अमीनो अमले पाय जाते हैं, 20 ठीक है ना, तो इन 20 प्रकार के अमीनो अमलों को आपको याद करना है अपना Notes पलेटी है, Notes में आप लिखें हुए ट्रिक वाइल, ठीक है, और ट्रिक से मैंने आपको बताया था कि गली में आया, गुलाम अली, गुलसन तेरी याद में करने ही सेरों सायरी, इस तरह से मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, ठीक है ना तो आप बड़े ही आराम से 10 अमीनो एसिट तो यादी कर सकते हैं, इसी ट्रिक से ठीक है, जैसे की गली से हो गया आपका गलुटेनमाइट इस तरह से, ठीक है ना, तो आप इसको याद कर सकते हैं, चलिए, आगे बढ़ते हैं सरीन में प्रतिदिन मूत्र बनता है लगभग देर लेटर भाई, ठीक है ना मूत्र दुरगंध होती है, यूरिया के कारण ठीक है, कुशन पूछ लेता है कभी कभी कि भाई, जो सार्वनिक सोचाले होते हैं उसके बार जो गंध आती है, वो क्यों आती है तो आप कहेंगे, अमोनिया की होती है किस की होती है, अमोनिया की होती है बास समझ रहे हो, ठीक है अगला कुशन सुनो, मानो मूत्र का पियच होता है तो कहलो 6 होता है, नहीं याद हो रहा है तो जब तुम सार्वनिक सोचले की सामने से कुछ आते हो तो क्या कहते है या ची बहुत तेज बद्बू आ रही है तो इसी ची से बना लो च्छे याद हो जाएगा कोई रिक्कत है बोलो ठीक है अगर आपसे पूछा जाए कि रक्त का पियश तो 7.4 होता है आंसू का पियश तो 7.4 होता है दोनों का पियश आप 7.4 याद रखेंगे ठीक है ना अगर नहीं याद हो रहा तो कैसे याद करो बताओ ऐसे याद कर लो कि कोई प्रेमी था भाई किसी प्रेम का के चक्करें पड़ा हुआ था प्रेम का छोड़ के चली गई अगर आता है तो यही सही माना जाएगा अगर आता है तो यही सही माना जाएगा अगर आप्सन में 98.4 है 98.6 भी है तो 98.4 कोई टिक लगाना ठीक है ना और सुन लो 37.6 होता है अगर आप्सन में 36.8 नो दिया हुआ है तो यही तिक लगाना यही सही माना जाएगा ठीक है ना 37 को सही नहीं माना जाएगा तब 36.8 नो जो दे देगा ठीक है अगर वैसे बात करें कैलिविन में तो 310 कैलिविन होता है ये भी आपको याद रखना चाहिए 310 Kelvin भी ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं टीबिया नामा खड़ी कहां है तो पाई जाती है तो आप कहेंगे भई पैर में पाई जाती है ठीक है अगला कुस्टन सुनिए मेरी तरफ से आपके लिए कुस्टन ये है कि पटेला नामा खड़ी कहां पाई जाती है ठीक है ये आप बताईए मुझे और सुनिए टारसल नामा खड़ी कहां पाई जाती है ठीक है और सुनिए कारपल्स नामा खड़ी कहां पाई जाती है ठीक है तो टारसल कहां पाई जाती है पटेला कहां पाई जा यह आप मुझे बताईएगा दोस्तों ठीक है ना सली नेक्स्ट कॉश्टन के बढ़ते हैं सरीर में उत्कों का निर्माड करता है होता है कैसे तो आप कहेंगे प्रोटीन से होता है ठीक है मस्तिश का सबसे बड़ा भाग प्रामस्तिक जिसे आप सेरीब्रम भी कहते हैं और से अगला कॉश्टन और आज का अंतिम कॉश्टन दोस्तों अंतिम कोश्टन आज का है आपका यह दातों और हड्डियों की सरस्थना के लिए आउसकता तो क्या है तो आपका आँसर होगा कैल्सियम और फास्फोरस ओके दोस्तों तो यहां तक मुझे उमीद करता हूँ कि ठीक है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिये, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलिए, फटा फस्के चैनल को सब्सक्राइब कीजे और जादा से जादा वीडियो को सेयर कीजे, तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं रोकते हैं जैहन जैभारत नमस्कार